प्रश्न सत्रह, एक तिर्यक रेखा दो निर्दिष्ट रेखाओं एम और एन को इस तरह काटती है कि तिर्यक रेखा के एक ही ओर के अंतः कोण समान है, तो क्या हमेशा एम समानांतर एन है? यदि नहीं तो किन परिस्थितियों में एम समानांतर एन है? तो इसको सिद्ध करने के लिए पहले हम दो समानांतर रेखा लेंगे। तो यहाँ पे एम समानांतर है एन और एक रेखा है इस पे, एक तिर्यक रेखा है जो दोनों को प्रतिच्छेद करता है। अब इस कोण को हम नाम देंगे कोण एक और इस कोण को नाम देंगे कोण दो, ठीक है। इस कोण को कोण दो नाम देंगे और इस कोण को कोण एक नाम देंगे और इसको एल लिखेंगे। तो एल क्या कर रहा है, दोनों समानांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद कर रहा है। तो अपने मन से इस कोण को कोण एक कहेंगे और इस कोण को कोण दो कहेंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे दिया है, क्या क्या दिया है, दिया है कि कोण एक बराबर कोण दो। देखिए कोण एक और कोण दो बराबर है, तो कह रहा है तिर्यक रेखा के एक ही ओर के अंत कोण समान है। तो देखिए तिर्यक रेखा हो गया एल और एम एन क्या हो गया, समानांतर रेखा। तो तिर्यक रेखा के एक ओर के अंत कोण समान है यानी बराबर है। तो कोण एक और कोण दो क्या है, बराबर है। यहाँ पे कोण एक और कोण दो क्या है, बराबर है। तो कोण एक बराबर कोण दो यानी दिया हुआ है कि तिर्यक रेखा के एक ही ओर के अंत कोण समान है। तो कोण एक बराबर कोण दो दिया हुआ है और, और दिया हुआ है एम समानांतर एन, एम जो है एन के समानांतर है, एम रेखा एन रेखा के समानांतर है। अब यहाँ पे लिखेंगे प्रमाण, प्रमाण लिखेंगे तो प्रमाण में लिखेंगे चूंकि एम समानांतर एन यानी एम जब एन के समानांतर है तो, तो क्या क्या हो जाएगा, तो जब एम और एन समानांतर है तो कोण एक प्लस कोण दो बराबर 180 डिग्री होगा। कोण एक प्लस कोण दो बराबर क्या होगा, 180 डिग्री। क्यों होगा, तो यहाँ पे लिखेंगे सह अंतः कोण, सह अंतः कोण। देखिए जब एम समानांतर है एन के और एल क्या कर रहा है, दोनों रेखाओं को एम और एन को प्रतिच्छेद कर रहा है, तो कोण एक और कोण दो क्या हो जाएगा, सह अंत कोण हो जाएगा, क्योंकि एम और एन क्या है, समानांतर है। तो सह अंत कोण में क्या होता है, दोनों कोण का जोड़ 180 डिग्री होता है, तो कोण एक और कोण दो का जोड़ क्या हो जाएगा, 180 डिग्री। अब लिखेंगे या कोण एक जोड़ कोण एक बराबर 180 डिग्री। क्यों होगा, तो चूंकि कोण एक बराबर कोण दो, देखिए कोण एक और कोण दो बराबर है, यानी कोण एक के बराबर कोण दो है, तो कोण दो के जगह पे कोण एक हम लिख सकते हैं, क्योंकि दोनों तो बराबर ही हैं, कोण एक कहें या कोण दो कहें दोनों एक ही हैं, तो कोण दो के जगह पे कोण एक हम लिख सकते हैं, क्योंकि कोण एक कोण दो के बराबर है। या अब कोण एक जोड़ कोण एक क्या होगा, दो कोण एक हो जाएगा, तो दो कोण एक बराबर 180 डिग्री हो जाएगा। कोण एक जोड़ कोण एक बराबर क्या होगा, दो कोण एक, ये दोनों को जोड़ने पे दो कोण एक हो जाएगा, तो दो कोण एक बराबर 180 डिग्री। तो कोण एक बराबर क्या हो जाएगा, अतः कोण एक बराबर 180 डिग्री बटा दो हो जाएगा। दो इधर गुना में है तो दो को इधर लाएंगे तो भागम हो जाएगा, यानी 90 डिग्री हो जाएगा। तो कोण एक कितना आ गया, 90 डिग्री। अतः कोण एक बराबर कोण दो बराबर 90 डिग्री। अब देखिए कोण एक और कोण दो बराबर है, तो कोण एक आ गया है 90 डिग्री, तो कोण दो भी 90 डिग्री हो जाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब हुआ कि तो 90 डिग्री का मतलब क्या हो गया कि लंब होगा। 90 डिग्री का मतलब क्या हुआ कि तिर्यक रेखा जो होगा दोनों समानांतर रेखाओं पे लंब होगा। 90 डिग्री कब बन, कब बनता है, जब लंब हो। तो तिर्यक रेखा दोनों समानांतर रेखाओं के ऊपर लंब होगा तभी जाकर के एम समानांतर एन होगा। ठीक है, तिर्यक रेखा जब तक दोनों रेखाओं पे लंब नहीं होगा यानी 90 डिग्री नहीं बनाएगा तब तक एम और एन समानांतर नहीं होगा। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे, इसका उत्तर में क्या लिखेंगे, तो कह रहा था कि यदि नहीं तो किन परिस्थितियों में एम समानांतर एन है, तो हम इसका उत्तर लिख देंगे। इसका उत्तर होगा नहीं, नहीं एम समानांतर एन तभी होगा, तभी होगा जब तिर्यक, तिर्यक रेखा रेखाओं तिर्यक रेखा रेखाओं एम तथा एन, एम तथा एन पर लंब होगा। तो एम समानांतर एन कब होगा? जब तिर्यक रेखा एम तथा एन पर लंब होगा, तभी जाके एम और एन समानांतर होगा। हर परिस्थिति में एम समानांतर एन नहीं होगा, ठीक है। यानी जब तिर्यक रेखा के एक ही ओर के अंत कोण समान होगा तो हर परिस्थिति में एम समानांतर एन नहीं होगा। तो यहाँ पे नहीं लिखेंगे क्योंकि हर परिस्थिति में समानांतर एम समानांतर एन नहीं होगा। कब होगा? जब तिर्यक रेखा एम और एन पर लंब होगा, यानी 90 डिग्री का कोण बनाएगा, तभी जाकर के एम और एन समानांतर होगा। तो इस तरह से इस प्रश्न को हल करेंगे।